संवाददाता हेमंत शर्मा लाइव जुड़ गए हैं। हेमंत, किस तरह के हलचल नजर आ रही है? दस बजे से मतदान जो है वो शुरू हुआ है।
देखिए, राजीव भवन में मैं मौजूद हूं और मतदान की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है। दस बजे से शाम चार बजे तक जो पूरी प्रक्रिया है मतदान की वो चलेगी। सबसे पहले रायपुर में जो प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मोहन मरकाम, उन्होंने वोट डाला और कुछ देर बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल राजीव भवन पहुंचेंगे और अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। चौबीस साल बाद कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए चुनाव होने जा रहा है और बड़ी खुशी सभी जो कार्यकर्ता और नेता है कांग्रेस का उनमें देखी जा रही है। पीसीसी अध्यक्ष मोहन मरकाम अभी वोट डालकर बाहर निकले हैं और गहमा-गहमी यहाँ पर देखी जा सकती है। इसके अलावा सुरक्षा के लिहाज से भी कड़े इंतजाम यहाँ पर किए गए हैं। पूरी तरीके से जो मतदान प्रक्रिया है वो गोपनीय रखी गई है और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के साथ जो और अन्य पीसीसी डेलीगेट्स हैं वो भी अब यहाँ पर धीरे धीरे मतदान करने पहुंच रहे हैं। और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ग्यारह बजे पहुंचेंगे, उनके साथ विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत, इसके अलावा सांसद ज्योत्सना महंत भी यहाँ पर पहुंचेंगे और अपने मताधिकार का प्रयोग यहाँ पर करेंगे। सबसे पहले पीसीसी अध्यक्ष मोहन मरकाम ने यहाँ पर वोट डाला और उन्होंने मीडिया से बातचीत भी की है और उन्होंने कहा कि चौबीस साल बाद ये चुनाव होने जा रहा है और इसलिए उनमें काफ़ी खुशी है। हालांकि पूरे चुनाव को लेकर बातचीत की जाए तो दो जो उम्मीदवार हैं मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर, वो दोनों मैदान पर हैं, लेकिन संभावना ये ही जताई जा रही है कि अगले अध्यक्ष कांग्रेस के मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे। हालांकि ये प्रक्रिया होती है हर पार्टी में और उस प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है और उसी के तहत चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दस बजे सबसे पहले मोहन मरकाम ने वोट डाला और धीरे धीरे जो पीसीसी डेलीगेट्स हैं, तीन सौ सात पीसीसी जो डेलीगेट्स हैं वोट डाल रहे हैं। आ, हमारे साथ गिरीश देवांगन जी है, बातचीत करते हैं। आपने भी मताधिकार का प्रयोग किया, चौबीस साल बाद चुनाव होने जा रहा है।
देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है और आज जब चुनाव हो रहा है तो ये प्रमाणित भी हो रहा है। इस चुनाव में हम लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और दो यहाँ हमारे कैंडिडेट हैं और हमारे सभी डेलीगेट्स यहाँ आ रहे हैं और लगातार वोटिंग कर रहे हैं। तो लोकतांत्रिक पार्टी कांग्रेस पार्टी ही है।
अग्रवाल जी, काफी दिन बाद चुनाव हो रहा है कांग्रेस राष्ट्रीय, उत्साह है नेताओं में।
चुनाव कांग्रेस में हमेशा होता आया है, भारतीय जनता पार्टी जैसी हमारी पार्टी नहीं है, पर चूंकि इस समय दो प्रत्याशी मैदान में है इसलिए मतदान की स्थिति निर्मित हुई है। चुनाव की प्रक्रिया तो हर चुनाव में हम लोगों का जब रहता है कांग्रेस पार्टी उसका पालन करती है। दो प्रत्याशी होने के कारण मतदान हुआ, लोगों में बहुत उत्साह भी है और हमारे यहाँ तीन सौ साठ डेलीगेट मतदाता हैं हमारे प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तहत में, और सब बड़े उत्साह के साथ आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं।
ये गोपनीयता बढ़ती जा रही है चुनाव को लेकर। वहां दिल्ली ले जाया जाएगा मतपेटी, वहां पर
बिल्कुल बिल्कुल ले जाया जाएगा पूरी गोपनीयता, और जो चुनाव की प्रक्रिया होती है उसका पूरा अक्षरशः पालन करके यह चुनाव निपटाया जा रहा है।
तो देखिए, तब जो पी सी सी डेलीगेट्स हैं वो अपना मताधिकार का प्रयोग करने के बाद बाहर निकल रहे हैं। ये अंदर एक गेट, यहाँ पर जो मुख्य गेट है राजीव भवन का, यहाँ से बिना I D card के किसी को भी जाने नहीं दिया जा रहा है। बाकायदा वर्षा पी सी सी जो जो डेलीगेट्स हैं उनको एक I D card जारी हुआ है और बिना I D card के अंदर वो नहीं जा सकते। इसके अलावा मीडिया को भी अंदर जाने अनुमति नहीं है, सिर्फ कैमरामैन को छोड़ के, और पूरी तरीके से गोपनीयता बरती जा रही है। अभी ताम्रध्वज साहू जो गृह मंत्री हैं छत्तीसगढ़ के, देखिए अभी तीन सौ सात में से लगभग दस से बारह जो डेलीगेट्स हैं उन्होंने वोट डाल लिया है।
हेमंत, अभी तक कितने डेलीगेट्स हैं जिन्होंने मतदान किया है?
और गृह मंत्री, सीधा तस्वीर में दिखाना चाहूंगा, कैमरामैन को बोलूंगा, जो छत्तीसगढ़ के गृह मंत्री हैं ताम्रध्वज साहू, वो वोट डालने यहाँ पर पहुंचे हैं। और सबसे पहले मैंने पहले ही बताया कि पी सी सी अध्यक्ष मोहन मरकाम ने वोट डाला और ऐसे करके लगभग पंद्रह जो पी सी सी डेलीगेट्स हैं उन्होंने वोट यहाँ पर किया है। इसके अलावा एक जानकारी और मैं बता दूं वर्षा कि जो चुनाव अधिकारी हैं हुसैन दलवाई, वो भी यहाँ पर वोट डालेंगे, क्योंकि ऐसी व्यवस्था बनाई गई है कि जहाँ पर भी जो ए आई सी सी के जो लीडर हैं, जो नेता हैं, वो यहाँ पर रहेंगे। और ये I D card है, मैं बताना चाहूँगा, ये I D card जारी किया गया है पी सी सी डेलीगेट्स को और इनके बिना इजाज़त अंदर जाने की नहीं है। और इसी को दिखा के यहाँ पर मतदान की प्रक्रिया हो रही है। और गिरीश देवांगन जी हैं मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। ये पूरी तरीके से गोपनीय बरती जा रही है क्या चुनाव?
देखिए, चुनाव जिस प्रकार से भारत निर्वाचन आयोग के जो दिशा निर्देश रहते हैं पार्टियों के लिए, उसके आधार पर चुनाव हो रहे हैं। उसमें स्पष्ट निर्देश है कि चुनाव जो होंगे वो काफी गोपनीय तरीके से होंगे। तो मतदान की स्थिति है तो मतदान हो रहा है और गोपनीय तरीके से मतदान हो रहा है।
एक चीज बार बार भाजपा ये आरोप लगा रही है कि मल्लिकार्जुन खड़गे भी अगर बन गए अध्यक्ष या दोनों में से कोई भी बनता है, उनको सुनना गांधी परिवार का ही पड़ेगा। ये आरोप भाजपा के द्वारा लगाया।
देखिए, हर पार्टी में हर पार्टी में जो सीनियर लोग होते हैं और गांधी परिवार के बिना कांग्रेस पार्टी की परिकल्पना असंभव है। और जहां तक सलाह मशविरा की बात है, उनकी बातें मानने की बात है, कांग्रेस पार्टी में सभी के सलाह मशविरा से ही कांग्रेस पार्टी में निर्णय लिए जाते हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
ये वर्षा चुनाव की प्रक्रिया यहाँ पर चल रही है। पी सी सी अध्यक्ष ने वोट डाल लिया, गृहमंत्री यहाँ पर पहुंचे हैं। इसके अलावा अभी बात कर रहे थे खनिज विकास निगम के जो अध्यक्ष हैं गिरीश देवांगन, उन्होंने भी अपना वोट डाला और उनका कहना है कि पूरी गोपनीयता इस चुनाव में बरती जा रही है। जिस तरीके से आम चुनाव होते हैं, भारत निर्वाचन आयोग जिस तरीके से दिशा निर्देश देती है, उसी का पालन यहाँ पर किया जा रहा है और पूरी तरीके से यहाँ पर प्रक्रिया अपनाई जा रही है, जिस तरीके से प्रक्रिया चुनाव में अपनाई जाती है।
बिल्कुल, चलिए तो अब इंतजार है उन्नीस अक्टूबर का जब नतीजे आएंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया हेमंत तमाम जानकारी के लिए।
छत्तीसगढ़ की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए CG Swaraj.